हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे educational channel educator of Delhi में। आज मैं इंग्लिश का जो आपका प्ले है The Merchant of Venice, उसको लेके आया हूँ। ये प्ले जो है वो शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया प्ले है। तो इसको आज मैं इस तरह से Cover करने की कोशिश कर रहा हूँ इसके क्वेश्चंस को कि आपको जो है ना नॉवल का एक एक पार्ट जो है वो Cover हो जाए, आपको कहीं पर भी कोई दिक्कत ना आए। तो सारे corrector को मैंने Cover करने की कोशिश की है, सारे इंसिडेंट्स को Cover करने की कोशिश की है और डिटेल में पूरा जो चैप्टर है, जो प्ले है आपका The Merchant of Venice, उस पूरे प्ले को मैंने Cover करने की कोशिश की है इस वीडियो के माध्यम से। तो आप एक्चुअली देख पा रहे हैं जो मेरे एजुकेटर ऑफ Delhi पर। तो अब मैं आपको वो क्वेश्चंस, वो टॉपिक जिस तरह से मैंने इस चैप्टर को बांटा है, the play को बांटा है, The Merchant of Venice को Cover कर लेते हैं। The play Merchant of Venice is believed to have been written between. तो merchant of Venice जो प्ले है वो कब लिखा गया था, ये कैसा अनुमान लगाया जाता है, तो वो 1596 से 1599 यानी कि 1596 से 1599 के बीच में लिखा गया है। In which series the play was published, ये प्ले किस सीरीज़ के अंदर पब्लिश्ड हुआ था, ये फर्स्ट फोलियो जो सीरीज़ है उसके अंदर ये पब्लिश्ड हुआ था। The subject of the play is, इस प्ले का सब्जेक्ट क्या है, इस प्ले का सब्जेक्ट है डेप्ट, यानी कि इसका टाइटल है डेप्ट। डेप्ट मतलब देनदारी। The genre of the play, इस प्ले का जेनर क्या है, इस प्ले का जेनर है, ये कैसा प्ले है, ये कॉमेडी प्ले है, तो इसका जेनर जो है वो कॉमेडी है। Setting of the play is, इस प्ले की सेटिंग कैसी है, ये वेनिस में है, सिक्सटीन सेंचुरी का प्ले है, सोलह शताब्दी का। The source of the play क्या है, Christopher Marlowe's the Jew of the Malta, Malta के जॉ की कहानी है। The play is most remembered for, इस प्ले को किस लिए याद किया जाता है, इस इट्स ड्रामेटिक सीन्स, इसके ड्रामेटिक सीन्स के लिए। Shylock's famous speech on humanity, Shylock की फेमस स्पीच जो है ह्यूमैनिटी के ऊपर। Portia notable speech about the quality of mercy, Portia ने जो कोर्ट ऑफ ट्रायल में स्पीच दी थी क्वालिटी ऑफ मर्सी के लिए, उसके लिए ये काफ़ी फेमस है प्ले, इनके लिए इस प्ले को याद किया जाता है, हमेशा रिमेंबर किया जाता है। तो अब अगला क्वेश्चन जो है हमारा वो देख लेते हैं। Who is Antonio, Antonio कौन है, a merchant of Venice. Antonio जो है वेनिस का एक व्यापारी, एक मर्चेंट है। Who is Bassanio, Bassanio कौन है, बसेनियो जो है वो एंटोनियोस का फ्रेंड है। Who is Shylock, Shylock कौन है, अ ज्यू, वो एक ज्यू है एंड मनी लेंडर, वो पैसे उधार देता है लोगों को, मनी लेंडर है एक।
शाइलॉक के बारे में बहुत सारी चीज़ें जो हैं इस नावल में Cover, Cover की गई हैं। इस प्ले के अंदर जैसे शाइलॉक को एक षड्यंत्रकारी, ज़्यादा ब्याज पे पैसे देने वाला बोला गया है। तो अगला क्वेश्चन है, Antonio ships and merchandise are busy at the sea to, कौन से सी में बिजी थी वो, या कौन से सी के बीच में उसका बिजनेस चलता था? तो ट्राइफ्लेस जो सी है एक, उसके अंदर उसका चलता था, द इंडीज़, इंडीज़ के अंदर चलता था, मैक्सिको के अंदर चलता था एंड इंग्लैंड में। ये जब सीज थी उसको सबको Cover करता था वो। After having the squared his estate, Bassanio notes hero may ducats subscribe subsidise his expenditure as a suitor to Portia. उसने पोर्शिया को शादी करने के लिए, मैरी करने के लिए कितने डुकेट्स की ज़रूरत थी, वो कितने डुकेट्स मांगने आया था एंटोनियो से? तो उसके लिए डुकेट जो मांगने आया था वो एंटोनियो से, जो merchant of venice था, वो मांगने आया था उसे थ्री थाउजेंड डुकेट्स, तीन हज़ार डुकेट मांगे थे उसने, ताकि वो जो पोर्शिया है, पोर्शिया से वो शादी कर सके बसैनियो। तो काफ आपने देखा, अब जो पोर्शिया के बारे में देख रहे हैं, Portia is the princess of, Portia कहाँ की राजकुमारी थी? तो Portia is a princess of Belmont, वो बेलमोंट की राजकुमारी थी। कौन राजकुमारी थी? वो थी पोर्शिया। तो कहानी के अंदर पोर्शिया का भी एक काफ़ी महत्वपूर्ण करेक्टर है। To whom Bassanio approach for the money he need, जब बसैनियो को पैसे की ज़रूरत थी तो वो किसके पास गया पैसे मांगने के लिए? तो बसैनियो अधिकतर किसके पास जाता था पैसे मांगने? अपने फ्रेंड एंटोनियो के पास। तो वो अब भी एंटोनियो के पास गया पैसे मांगने के लिए। Bassanio borrows the money from, Bassanio ने कहाँ से पैसा लिया? तो जब उसके फ्रेंड एंटोनियो के पास पैसा नहीं था क्योंकि सारा पैसा शिप्स पे लगा हुआ था, तो उसने किससे पैसा लिया? The Jewish money lender Shylock से। तो उसने श-, ज-, एंटोनियो के एडवाइस पे शाइलॉक से पैसा लिया। To whom Bassanio names as the guarantor, उसने किसका नाम दिया गारंटर के रूप में? तो उसने किसका नाम दिया था बसैनियो ने? एंटोनियो का। एंटोनियो ने उसकी गारंटी ली थी कि अगर बसैनियो पैसा नहीं दे पाएगा तो कैस कौन देगा पैसा? तो वो कौन देगा पैसा? वो देगा Antonio. On which condition Shylock agrees to lend the money to the Bassanio without the interest. बिना इंटरेस्ट के शाइलॉक के शर्त पर उसको पैसा देने के लिए तैयार हो गया बसैनियो को। तो कौन पैसा दे रहा था? शाइलॉक दे रहा था। किसको दे रहा था? बसैनियो को दे रहा था और विदाउट इंटरेस्ट दे रहा था।
क्यों दे रहा था वो हम अभी आंसर में पढ़ लेंगे कि वो शाइलॉक को पैसा उसको क्यों दे रहा था। If Antonio were unable to repay the money at the specified date, अगर जो डेट डिसाइड की है उस पर एंटोनियो ने पैसा नहीं दे पाया या वो दे पाने में असमर्थ रहा, तो Shylock may take a pound of Antonio's flesh. तो शाइलॉक क्या करेगा, एंटोनियो के फ्लैश का एक पौंड जो है वो निकाल लेगा, यानी कि उसके शरीर के मांस का एक पौंड मांस वो निकाल लेगा, इसका उसको राइट है। ऐसा उसने एग्रीमेंट कर लिया। किसके साथ कर लिया? शाइलॉक के साथ कर लिया। किस? शाइलॉक और एंटोनियो ने ऐसा एग्रीमेंट किया कि शाइलॉक के शरीर का एक पौंड मांस जो मांस जो है वो एंटोनियो निकाल लेगा अगर वो पेमेंट को नहीं दे पाया तो। आगे है Bassanio leaves for Belmont with his friend. Bassanio ने अपने किस फ्रेंड के साथ बेलमोंट जाने का निश्चय किया या वो बेलमोंट गया? तो उसका जो फ्रेंड था जिसका तो वो बेलमोंट गया था वो था ग्रेटेनियो। ग्रेटेनियो के साथ वो गया था Belmont. Portia's father left a will stipulating that, उसकी जो विल थी पोर्शिया के फादर की, उस विल में क्या लिखा हुआ था, क्योंकि उसके फादर मर चुके थे लेकिन मरने से पहले वो एक विल छोड़ गए थे। Each of her suitor must choose correct casket from the three casket. उसके फादर ने तीन कास्केट छोड़ी थी और जो भी पोर्शिया से शादी करना चाहेगा उसको एक कास्केट का चुनाव करना होगा जो राइट कास्केट होनी चाहिए, तभी उसकी मैरिज जो है उसके साथ हो पाएगी पोर्शिया के साथ। ऐसा उसके फादर ने शर्त रखी थी। The three casket are made up of, तीन कास्केट किसकी बनी हुई थी? गोल्ड, सिल्वर एंड लेड, सोने की, चांदी की और लेड की। Who was the first suitor of the Portia? Portia का पहला सूटर कौन था? Prince of Morocco. Prince of Morocco था। Which was which casket Prince of Morocco chooses? उसने कौन से कास्केट चुनी? उसने चुनी gold casket. The gold casket interpret the slogan. Gold casket के ऊपर क्या स्लोगन लिखा हुआ था? Who chooses me shall gain the money man derive. तो उसने लिखा हुआ था कि जो भी मुझे चूज़ करेगा उसको पैसा लेना होगा, यानी कि उसे पैसा लिया जाएगा। Who was the second suitor? Second suitor कौन था? वो था Prince of Aragon. Prince of Aragon जो था वो सेकंड सूटर था। Which casket Prince of Aragon choose? Prince of Aragon ने कौन से कास्केट चुनी थी ये आपको बताना। तो उसने चुनी थी सिल्वर कास्केट। कौन से कास्केट चुनी थी? Silver casket. The silver casket interpret the slogan. क्या स्लोगन लिखा हुआ था सिल्वर कास्केट के ऊपर? Who chooses me shall get as much as the deserves. उसने जो जितना डिज़र्व करेगा उतना ही उसको मिलेगा, ये लिखा हुआ था उसके ऊपर सिल्वर कास्केट के ऊपर। तो अभी तक दो कास्केट चूज़ की जा चुकी है। Who was the last suitor? Last suitor कौन था? लास्ट स्वीटर था बसेनियो।
तो बसेनियो ने भी कास्केट चूज की होगी, तो विच कास्केट बसेनियो चूजेस? वो थी लेड कास्केट, उसने लेड कास्केट का चुना। The lead casket interprets the slogan, उसके ऊपर भी स्लोगन लिखा हुआ था। और क्या स्लोगन लिखा हुआ था? Who chooseth me must give and hard all he hath. उस जितने मुझे चूज़ किया है वो मेहनत से करेगा, जो भी करेगा, और मेहनत का फल उसको मिलेगा। ये लिखा हुआ था लेड कास्केट के अंदर जो पर्ची थी उसके ऊपर। Who was Naratia? नरेशिया कौन थी? पोर्शियास हैंडमेड, पोर्शिया की हैंडमेड थी, यानी कि उसकी वेटिंग मेड थी पोर्शिया की। ग्रेसेनियो मैरी विद, ग्रेसेनियो ने किसके साथ, ग्रेटेनियो जो फ्रेंड था बसेनियो का, उसने किससे मैरिज की? उसे नरेशिया से शादी की थी। Who was Jessica? Jessica कौन थी? शाइलॉक्स डॉटर। जेसिका जो है वो शाइलॉक की बेटी है, उसकी डॉटर है शाइलॉक की। जेसिका एलॉप्ट विद, वो किसके साथ प्यार करती थी? द क्रिश्चियन लोरेंजो, वो क्रिश्चियन लोरेंजो के साथ प्यार करती थी, संबंध में बंधी हुई थी। जेसिका एलॉप्ट, एलॉप्ट मतलब होता है बंधन में बंधना, तो किसके साथ जुड़ी थी वो? क्रिश्चियन लोरेंजो के साथ जुड़ी हुई थी। Who was Lorenzo? Lorenzo कौन था? Friend of Antonio and Bassanio, Antonio और बसेनियो का फ्रेंड था। Jessica took with her, Jessica उसको अपने साथ ले गई। किसको ले गई? क्या ले गई जेसिका अपने साथ? A sustainable amount and a tortoise ring, एक सस्टेनेबल अमाउंट ले गई और टॉर्टोइस की रिंग, रिंग ले गई अपने साथ, टर्टोइज रिंग। टर्टोइज रिंग का मतलब है टर्टोइज के शेप की रिंग थी जो वो ले गई, काफ़ी कीमती थी। Who was Bellario? Bellario कौन था? पोर्शियास कज़न था, जो लॉयर था। कहाँ पर लॉयर था? पाडवा में, पडुआ में। Bassanio borrows the money for, Bassanio ने कितने, किससे मनी बोरो की, कितने टाइम के लिए मनी बोरो की? थ्री मंथ के लिए, तीन महीने के लिए उसने मनी बोरो की थी शाइलॉक से। तो शाइलॉक जो था काफ़ी करप्ट मनी लेंडर था, जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट चार्ज करता था, उससे उसने तीन महीने के लिए पैसे लिए थे। What was this inside the lead casket? का लेड कास्केट के अंदर क्या था? पोर्शियास पेंटिंग। लेड कास्केट में पोर्शिया की पेंटिंग निकली, जिससे बसेनियो और पोर्शिया की शादी डिसाइड हो गई। Who brought the letter of Antonio to Bassanio? Antonio का लेटर बसेनियो तक कौन लेके गया? वो लेके गया था सेलेरियो। सेलेरियो लेके गया था उसका letter. Portia disguise herself as, उसने अपने आप को डिस्गाइज किया। किस रूप में डिस्गाइज किया?
बेल्थाजर, बेल्थाजर जो होता है वो क्या होता है? डॉक्टर ऑफ लॉ, यानी कि एडवोकेट बन गई वो। बेल्थाजर के रूप में उसने अपने आप को अपनी आइडेंटिटी चेंज कर ली। नर्शियाज डिस्गाइज हरसेल्फ एज, नर्शिया ने अपने आप को क्या बना लिया? अप डिस्गाइज कर लिया द लॉ ऑफ क्लर्क, वो एक लॉ की क्लर्क बन गई, यानी कि पोर्शिया वो बेलजेदर बन गई थी, यानी लॉयर बन गई थी, और उसकी क्लर्क बन गई थी ना-, नरेशिया। नरेशिया उसके क्लर्क के रूप में उसके साथ चली थी, किसको बचाने के लिए? एंटोनियो को बचाने के लिए। क्यों? क्योंकि वो बसेनियो का फ्रेंड था और उसने शादी में काफ़ी हेल्प की थी उनकी, इस वजह से वो उसको बचाना चाहती थी पोर्शिया, इसलिए नरेशिया भी उसके साथ गई थी उसके क्लर्क बनकर। तो पोर्शिया की क्लर्क कौन थी? वो थी नरेशिया थी, जो अपने आप को डिस्गाइज कर रही थी किस रूप में? लॉ ऑफ क्लर्क के रूप में। और पोर्शिया क्या कर रही थी? एक बेलजेदर के रूप में। Who is Balthazar? Balthazar कौन होता है? पोर्शिया सर्वेंट। वो पोर्शिया का एक सर्वेंट था जिसका नाम था बेल्थेजर। बेल्थेजर का नाम लेकर उसने अपने आप को एडवोकेट प्रेजेंट किया था कोर्ट ऑफ ट्रायल में, और एक कोर्ट ऑफ ट्रायल में उसने एडवोकेट का रोल भी प्ले किया। किसने रोल प्ले किया? पोर्शिया ने। लेकिन एक्चुअली जो बेलजैदर था वो कौन था? वो पोर्शिया का एक सर्वेंट था, उसके घर में काम करने वाला एक नौकर था, जिसका नाम लेकर उसने कोर्ट ऑफ ट्रायल को पूरा किया था। Who were Salerio and Salanio? Salerio और सेलेनियो कौन है? वो फ्रेंड है। किसके फ्रेंड हैं वो? एंटोनियो और बसेनियो के। ये दोनों एंटोनियो और बसेनियो के फ्रेंड हैं। कौन कौन फ्रेंड है? सेलेरियो और Salanio. Who is the speaker of the following line? इस लाइन का स्पीकर कौन है? अब ये लाइन कौन सी है? Mary is twice blessed, it blessed him that give and him that take. तो ये लाइन है जो प्ले से ली गई है। इस लाइन को किसने बोला था, इसका स्पीकर कौन है, ये पूछा गया। तो इसका स्पीकर कौन है? इसका स्पीकर है पोर्शिया। पोर्शिया ने एक्ट 4 सीन 1 में ये डायलॉग बोला है। और ये डायलॉग जो उसने बोला है पोर्शिया ने, कब बोला है? एक्ट 4 सीन 1 के अंदर। While escaping from the fathers, Jessica disguise herself as, उसने अपने आप को क्या बना के घर से भागी थी? वो कौन? ज-, जेसिका। जेसिका कौन है? शाइलॉक की बेटी। लॉरेंजोस टॉर्च बियरर, लॉरेंजो की टॉर्च बियरर यानी कि एज अ सर्वेंट वो वहाँ से भागी थी, सर्वेंट बनकर, सर्वेंट का रूप लेकर। अब who was tubal? Tubal कौन है? A few friends of Shylock, Jew friend. Shylock का ज्यू फ्रेंड है। कौन है ज्यू फ्रेंड शाइलॉक का? ट्यूबल है। ट्यूबल कौन है? शाइलॉक का Jew friend.
तो अब आगे देख लेते हैं, अब आगे हमारे पास क्या है। What does, what does Portia give Bassanio as a token of her love. तो पोर्शिया ने बसैनियो को टोकन ऑफ लव में क्या दिया? उसने उसको दिया अ रिंग, एक अंगूठी दी थी पोर्शिया ने बसैनियो को और कहा था कि इस अंगूठी को हमेशा अपने पास रखना अगर तुम मुझे प्यार करते हो तो, और मेरे प्यार की निशानी ये हमेशा आपके पास रहेगी और इसको संभाल के रखना, किसी को देना नहीं। ऐसा कहकर पोर्शिया ने एक अंगूठी किसको दी थी? बसैनियो को। अब वो रिंग उसने अपने पास रख ली और सोचा कि मैं किसी को ये रिंग नहीं दूंगा। बसैनियो बोरोज मनी टू, बसैनियो ने मनी बोरो की। क्यों मनी बोरो की थी? कोर्ट पोर्शिया ऑन हायरेस। उसने वो रिंग जो थी वो किसको दे दी? पोर्शिया को दे दी, क्योंकि पोर्शिया ने कोर्ट में जो है एज ए लॉयर जो है एंटोनियो को बचाया था और उसको देनी पड़ी। Who does the play title Merchant of Venice refer to? ये टाइटल जो है merchant of Venice, ये किस प्ले से जुड़ा हुआ टाइटल है? ये एंटोनियो से जुड़ा हुआ टाइटल है। एंटोनियो को कहा गया merchant of Venice. What character fault does Portia's remark about the English suitor? English suitor किसको कहा गया है पोर्शिया की लैंग्वेज में, या पोर्शिया ने किसको रिमार्क किया है इंग्लिश शूटर? वो है पुअर लैंग्वेज स्किल। उसने बोला है उसकी जो पुअर लैंग्वेज स्किल है उसको उसने बोला है। Which regular business practice does Shylock do? Shylock क्या करता था? शाइलॉक करता था यूजरी। यूजरी मतलब ज़्यादा ब्याज पे पैसा देना, धोखाधड़ी करना, बेईमानी करना, यही शाइलॉक का काम था। वो लोगों को लूटता था, ठगता था, ब्याज के नाम पर वो ज़्यादा ब्याज वसूलता था और पैसा उसका कभी भी कोई चुका नहीं पाता था। Shylock hears that his daughter Jessica is squandering and stolen her wealth in. उसको पता लगा कि जब उसकी बेटी जो जेसिका है वो घर से भाग गई और काफ़ी सारा पैसा चुरा के अपने साथ ले गई है। उस समय शाइलॉक कहाँ पर था ये पूछ रहा, कहाँ पर उसको ख़बर मिली? तो वो जेनेवा में था। वो कहाँ पर था? जेनेवा में था। अगर वो यहाँ पर होता तो भागने नहीं देता, अपनी बेटी को पकड़ लेता। Why was Portia depress? Portia depress क्यों थी? डिप्रेस क्यों थी? She can't choose his husband. वो डिप्रेस इसलिए थी क्योंकि वो अपने हस्बैंड का चुनाव नहीं कर सकती थी, क्योंकि उसके फादर ने पहले ही एक विल बना के छोड़ी थी और जिसमें तीन कास्केट छोड़े थे, और जो राइट कास्केट का चुनाव करेगा वही पोर्शिया का हस्बैंड होगा, ऐसी शर्त उन्होंने उसके अंदर रख दी थी। What does the Portia suitor have to do if they choose the wrong casket? अगर वो रॉन्ग कास्केट चुनता है पोर्शिया का जो सूटर है जो उसको मैरिज करने के लिए आया है, तो क्या होगा उसके साथ? They will never marry, वो कभी शादी ही नहीं कर पाएगा अगर उसने रॉन्ग कास्केट को चुना तो। इसलिए लोग ज़्यादातर आते नहीं थे। Lunch Launcelot left Shylock because, Launcelot ने शाइलॉक को क्यों छोड़ दिया? शाइलॉक is a Jew, क्योंकि शाइलॉक एक ज्यू था, इस वजह से उसने उसको छोड़ दिया।
तो शाइलॉक को एक ज्यू बोला गया है इसके अंदर। Launcelot want to do service for, वो किसके लिए काम करना चाहता था? वो बसेनियो के लिए काम करना चाहता है, क्योंकि बसेनियो भी एक क्रिश्चियन था और वो भी एक क्रिश्चियन था। What does the Jessica give to conclude noun he left the service of the Shylock? जब उसने जेसिका ने उसको छोड़ा तो क्या दिया? हर रिंग, उसने अपनी रिंग दी उसको। What is inside the gold casket? Gold casket के अंदर क्या था? वो था आ स्कल, एक स्कल निकला था गोल्ड कास्केट के अंदर। What is the inside of the silver casket? Silver casket में क्या निकला? अ ब्लिंकिंग इडियट, एक ब्लिंकिंग इडियट निकला था सिल्वर कास्केट के अंदर। What does the Jessica trade Shylock's ring? Shylock के रिंग क्या किया उसने? मंकी, उसने मंकी से उसको ट्रेड किया। किसको ट्रेड किया? शाइलॉक को। किसने? जेसिका ने। पोर्शिया कंप्रेस बसेनियो टू, उसने बसेनियो को किससे कंपेयर किया पोर्शिया ने? हरक्यूलिस, उसने उसको हरक्यूलिस से कंपेयर किया। What present does the Gobbo give Shylock? Gobbo ने शाइलॉक को क्या दिया? उसने शाइलॉक को दिया दो डव, डव यानी कबूतर का एक जोड़ा। To whom does Shylock delivers his famous monocle had not a Jew eyes, that not a Jew eyes, जिसके ज्यू के आई नहीं थी वो थी सेलेनियो एंड द सेलेरियो ने उसको गिफ्ट किया था। क्या दिया था? डिलीवर क्या किया था? फेमस मोलेंगो दिया था उसे। किसको दिया था? जियो को। How many ship does the Antonio believe he has lost in the total? कितने शिप उसने सोचा कि समुद्र के तूफान में से कितने शिप खो गई हैं? टोटल उसकी तीन शिप जो थी उसने सोचा वो लॉस्ट हो गई हैं। Antonio compares Shylocks to which animal? Antonio Shylock को किस एनिमल के साथ कंपेयर किया है? तो उसने उसको कंपेयर किया है डॉग के साथ। What does the Bassanio after the Shylock save Antonio life? Shylock ने जब एंटोनियो की लाइफ को सेव कर, बसेनियो जब एंटोनियो की लाइफ को सेव कर लिया शाइलॉक से, तो क्या हुआ? सिक्स थाउजेंड डुकेट कितने देने पड़े शाइलॉक को? सिक्स थाउजेंड डुकेट्स देने पड़े। किसको देने पड़े? एंटोनियो को और बसेनियो को देने पड़े। उसने कितना, सॉरी, बसेनियो ने कितना ऑफर किया था शाइलॉक को एंटोनियो को बचाने के लिए? तीन हज़ार की जगह मुझसे छः हज़ार डुकेट ले लो, लेकिन छोड़ दो। किसको छोड़ दो? शाइल एंटोनियो को। What does the Shylock bring with him to the court room? Court room में अपने साथ क्या लेके आया था शाइलॉक? शाइलॉक अपने साथ लेके आया था a knife and a scale. एक नाइफ लाया था और एक स्केल लाया था कि वो नाइफ से जो है एक पाउंड मांस उसका काटेगा और स्केल में उसका वेट करेगा, और अगर कम होगा तो वो दोबारा उसका मांस काट सकता है। What does the Portia say that the Shylock must not to do When he cut off a pound of Antonio's flesh, जब वो एंटोनियो को फ्लैश को काटेगा तो क्या नहीं कर सकता, ऐसा कुछ कहा पोर्शिया ने, तो वो क्या था, उसने क्या बोला कि वो क्या नहीं कर सकता। तो spill a drop of his blood, उसने ये बोला कि अगर वो उसके फ्लैश को काटता है, मांस को काटता है, तो एक बूंद भी जो खून की है वो ज़मीन पर नहीं टपकनी चाहिए। अगर एक बूंद भी खून निकला और ज़मीन पर टपका तो उसके लिए उसको सज़ा मिलनी चाहिए। किसको सज़ा मिलनी चाहिए? शाइलॉक को। ऐसा किसने बोला? पोर्शिया ने बोला कि आपने एग्रीमेंट बनाया था, ये सही है, लेकिन वो वन पाउंड फ्लैश का एग्रीमेंट है, उसमें आपने खून निकालने को Cover नहीं किया है, तो इसलिए आप फ्लैश तो लेने के अधिकारी हो, क्योंकि उसने कॉन्ट्रैक्ट जो है पूरा नहीं किया एंटोनियो ने, लेकिन आप उसका केवल फ्लैश निकाल सकते हो, उसका खून नहीं बहा सकते, और अगर उसका खून बहेगा तो आपको सज़ा मिलेगी। If the Shylock spill a drop of blood while cutting the pound of flesh, what will be done? अगर उसने खून की एक बूंद भी नीचे गिरा दी जब वो फ्लैश को काट रहा होगा वन पाउंड को, तो क्या हो सकता है शाइलॉक के साथ? ये पूछा। किसने पूछा ये? पोर्शिया ने पूछा उससे, और या उसको बोला या उसको वार्न किया कि अगर एक खून भी नीचे बूंद की गिर गई तो his entire estate will be seized, उसकी पूरी प्रॉपर्टी को सीज कर दिया जाएगा कोर्ट के द्वारा, और फिर वो लायबल होगा कोर्ट को वो हर्जाना देने के लिए, क्योंकि उसने एग्रीमेंट जो किया है वो वन पॉइंट फ्लैश का किया है खाली, उसने उसमें कहीं पर भी ब्लड को Cover नहीं किया। अगर वो ब्लड को Cover नहीं किया तो वो ब्लड उसका बिल्कुल भी ज़मीन पर नहीं टपका सकता। On which condition Antonio agree to return the Shylock estate, half of Shylock estate, उसने आधी शाइलॉक को उसकी स्टेट क्यों वापस कर दी और किस कंडीशन पे वापस कर दी एंटोनियो ने, ये आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है। हाफ स्टेट शाइलॉक को क्यों रिटर्न कर दिया Antonio? If Shylock convert to Christianity, अगर शाइलॉक जो है क्रिश्चियनिटी को अपना लेता है, वो यहूदी धर्म को छोड़ देता है और क्रिश्चियन बन जाता है, तो जीव है ना, पहले तो वो जीव को अगर वो छोड़ के वो क्रिश्चियनिटी को अपना लेता है तो उसको वो उसकी आधी प्रॉपर्टी वापस कर देगा। कौन वापस कर देगा? एंटोनियो को। क्या पूरी प्रॉपर्टी जो है सीज्ड होकर एंटोनियो के पास आ गई थी शाइलॉक की, तो उसने कहा कि आधी जो शाइलॉक की प्रॉपर्टी वो उसकी बेटी को दे दी जाए और आधी प्रॉपर्टी वो वापस ले सकता है अगर वो क्रिश्चियनिटी को अपनाने के लिए तैयार है। अगर वो क्रिश्चियन बनने के लिए तैयार है तो वो उसकी आधी प्रॉपर्टी उसको देने के लिए तैयार है। ऐसा बोला किसने? ऐसा बोला एंटोनियो ने। किसको बोला? शाइलॉक को बोला। तो शाइलॉक और एंटोनियो के बीच में कोर्ट के अंदर ही ये सब डिसाइड हो रहा है और कोर्ट के अंदर ही इनकी आपस में बातें चल रही हैं। तो ये काफ़ी जो था ट्रेजिक सीन था उस कोर्ट का, और का वो जो ट्रायल चल रहा था शाइलॉक के ऊपर, उसी के बीच का इंसिडेंट है जब पोर्शिया ने इस चीज़ को संभाला और आके एज अ एडवोकेट, एक एडवोकेट का रोल उसने प्ले किया। वो एडवोकेट बन के आई थी बेलजेदर के रूप में, तो उसने काफ़ी अच्छा काम किया और शाइलॉक उसके करप्ट से, करप्शन से या फिर उसके जो शाइलॉक के कब्जे से है वो एंटोनियो को छुड़ा लिया। अब शाइलॉक जो है वो खुद ही फंस गया और उसको अपनी पूरी प्रॉपर्टी जो है एंटोनियो को देनी पड़ी। तो उसमें से आधी प्रॉपर्टी देने के लिए एंटोनियो ने भी एक शर्त रख दी और बोला कि अगर आप क्रिश्चियन बन जाएंगे तो मैं आपकी आधी प्रॉपर्टी दे दूंगा। What does the Bassanio offer to Portia और बेलजेदर? जो बेलजेदर बन के आई थी पोर्शिया, तो क्या ऑफ़र किया बेसेनियो ने उसको? बेसेनियो ने बोला कि आप मुझसे पैसा ले लीजिए, मनी ले लीजिए अपनी फ़ीस के रूप में। What does the Portia as the Bellwether want as a taken from Antonio and the Bassanio? Antonio Bassanio से क्या लेना चाहती थी जो पोर्शिया थी, जो बेलजेदर बन के आई थी, एक एडवोकेट बन के आई थी, उसने क्या देने के लिए बोला दोनों को? तो एंटोनियोस ग्लव्स, एक तो एंटोनियो के ग्लव और एक बसेनियो की रिंग, वो दोनों चीज़ें उसने उनसे मांग ली और दोनों ही चीज़ें उन दोनों के लिए काफ़ी कीमती थी। बसेनियो जो था वो रिंग देना नहीं चाहता था क्योंकि वो रिंग उसकी वाइफ पोर्शिया ने उसको दी थी और कहा था कि इस रिंग को कभी अपने से अलग मत करना, इसलिए वो रिंग देने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं था बसेनियो। वो चाहता था कि वो पैसे ले ले रिंग की जगह, रिंग जितने की है उसे डबल पैसा वो देने के लिए तैयार था, लेकिन वो रिंग नहीं देना चाहता था। लेकिन फिर भी जो एडवोकेट बन के आई थी पोर्शिया, उसने कहा कि उसको फ़ीस के रूप में अगर चाहिए तो वो रिंग ही चाहिए। बाद में एंटोनियो ने उसको समझाया कि वो उसको रिंग दे दे। What good news does Antonio get at the end of the play? Play के एंड में एंटोनियो को क्या गुड न्यूज़ मिली? His ships has return, उसके जो शिप्स हैं वो रिटर्न आ गए हैं। ये गुड न्यूज़ उसको मिली। किसको मिली? एंटोनियो को। यानी कि वो जो खबर आई थी जो उसके शिप जो है वो समुद्री तूफान में फंस गए हैं, वो खबर जो है वो सच्ची नहीं निकली और बाद में उसके शिप भी वापस आ गए और उसको शाइलॉक के षड्यंत्र से ही पोर्शिया ने बचा लिया और उसको जो है शाइलॉक की प्रॉपर्टी मिली, उसमें से उसने आधी प्रॉपर्टी उसकी बेटी को दे दी और आधी प्रॉपर्टी शाइलॉक को रिटर्न कर दी और वो क्रिश्चियन बन जाए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, आपने इतना समय दिया, इस पूरे लेसन को सुना। कमेंट लिख के ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा, आपको पसंद आया कि नहीं आया, ये ज़रूर बताएं और इस तरह मेरे साथ जुड़े रहें। आगे भी लेक्चर मैं आपके लिए लाता रहूँगा। थैंक यू फ्रेंड्स, इतना समय देने के लिए बहुत शुक्रिया आपका। कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Educator, thank you.